सावरकर इसमारक टेलिवीजन में आपका स्वागत है हम इस बात के लिए बड़े मंगनून हैं खुश हैं उत्साहित हैं कि इस टेलिवीजन के इनॉग्रल में सावरकर इसमारक के स्टूडियो के इनॉग्रेशन के पहला इंटर्व्यू देश के जाने माने डिरेक्टर राइ लेखक और आज के कश्मीर के जो इस्थिति है उसकी प्रश्ट भूमी को देखें इतिहास को देखें तो 1924 में जो जम्मू कश्मीर का पहला उर्दू का अखबार निकला उस अखबार को निकालने वाले वेद राही साहब के पिताजी आज वेद राही साहब हमारे साथ है आपका बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत बहुत स्वागत है वेद राही साहब कश्मीर देश के लिए नहीं पूरे अंतराश्टी मामलों में सुर्कियों में चाया रहता है कश्मीर के बारे में बहुत सारे नरेटिव पिछले कई सालों से हम देख रहे हैं आपका कोई 86 बरस आपकी उमर होने जा रही है आप एक ऐसे परिवार में पैदा हुए जहां जमु कश्मीर का पहला अख़बार निकला और जिस घर से अख़बार निकलता है उस घर के अंदर साधारन बाते नहीं होती है आपने अपने सामने किताश को बनते और बिगड़ते देखा है और आपका कोई राजनितिक किसी से संबंदित नहीं है आज के दौर में जब लोग अपनी बातों में राजनितिक एजंडे को दिहान में रखके उस नफे नुकसान को दिहान में रखके बात करते हैं तो सच बात कहने की हिम्मत नहीं होती है आज का देश आप से जानना चाहता है कि आपने और आपके पिता जी ने क्या कल्पना की थी कि जो आज जम्मु कश्मीर की इस्थिती है ये कभी आपके दिमाग में आई थी ये तो कभी सोचा नहीं था कि आज जो हो रहा है वो ऐसा होगा लेकिन आज जब हम ये बात कर रहें आपस में तो मैं समझता हूं कि जो हो रहा है इस से अच्छा नहीं हो सकता था कभी जो आज हम बात कर रहे हैं क्यूं कि मैं गवा रहा हूं इस बात का मेरी उमर उस वक्त पच्छिती साल की थी जब मैं जब मु किश्मीर में ही था वहां रीडियो स्रेशन में काम करता था उसके बाद किश्मीर के इन्फरमेशन डिपार्टमेंट में एडिटर था एक मैगजिन का तो बहुत कुछ मेर सामने ही हुआ है और मैं आंखो देखी बाद करता हूं ये कि उसके बाद जो सिच्यूएशन खराब हुई है किश्मीर की मैं समझता हूं कि उसके पीछे सबसे ज्यादा करफशन का हाथ है जो भी हुआ उस वक्त आज से सतर शाट सतर साल पहले जबकि मैं होश में था जवानी में था मैं और अपने सामने देख रहा था तो वहां मैं समझता हूं को मूलता यह करफशन की वज़े से हुआ है और यह जो धीरे धीरे सिच्वेशन खराब होती चले गई किश्मीर की इसका मूल कारण मुझे करफशन ही लगता है कि बेबाकी से मैं यह कहना जाता हूं कि दिली की सरकारों ने एक सरकार में नहीं कई सरकारों ने कश्मीर को जो जैसे लहू लगाना किसी का होता है मू को लहू लगाना जो पैसे वहां भेजे हैं यह सोच कर कि कश्मीर को हम अपना तबी बना सकते हैं अगर हम पैसे वहां भेजेंगे और वो पैसे तो आम लोगों तक पहुँचे नहीं गरीब आदमी तक तो पहुँचे नहीं वो कुछ पचास साथ सो फैमिली तक पहुँचे और दूसरी वजय यह पैसे क्यों पहुँचे मैं समझता हूँ कि जो पैसे वहां भेजे जाते थे वा आदे पैसे तो आदे तो दिली में ही रह जाते थे और आधे वो कुछ फैमिली जो थी वहाँ वो खा लेती थी और यही हालत पाकिस्तान की भी है पाकिस्तान क्यूं किश्मीर को छोड नहीं सकता कि उसकी भी जितनी सरकारे आएं वो जितना पैसा वहाँ किश्मीर में भेजती है वो आधा तो इसलामाबाद में ही रह जाता है आज भी तो यह जो पैस्ति यह क्रॉप्षिन जो ही इसकी वज़े से वहां का आम आदमी उसमें कुछला ही गया सुनिये कुछला गया और बाद में एक ऐसी सिच्वेशन आगे कि वहां के लोगों में बेचैनी बढ़ने लगी तो वो लोग उन्होंने सोचा के हम इसलाम का इस लोग ज्यादातर मुसलमान है तो इसलाम का नाम लेकर हम इनको चुप रहें इनको दूसरे रास्ते पे लग क्लाम काना शुरू कर दिया वो लोग उस में बेह गए और वह depression जो इंडिया से भी होते रही भारत की सरकार भी करती रही पाकिस्तान की सरकारभी करती रही लेकिन आज जो 2014 के बाद आज जो मेरे ख्याल में मोदी जी ने जो किया इसके इलाव और कोई चारा नहीं था कि ये सरजरी की जाती और आप में देखा होगा कि इतना बड़ा वबाल इंडिया में उठा सी ए के खिलाफ किश्मीर में भी इसका रेक्शन नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ इसलिए नहीं हुआ कि वहां के लोग वो पिछले सतर सालों से जो हो रहा था उससे तंग आ चुके थे इसलिए वहां इसने भी कोई अफर नहीं किया मेरा मेरा जो सवाल है कि कर्श्ण तो एक ऐसा वाइरेश है जो पूरे देश में है कुरी दुनिया में है लेकिन कर्यप्शन अपनी जगा है बहुत सारे राज ऐसे हैं जहां पैसा जाता है तो वहां कुछ परिवार होते हैं प्रिवार चला रही परिवार के थुरू से बेश चलता था लेकिन मेरा बड़ा सवाल यह है कि यह कैसे मुंकिन है कि 1947 के बाद जब सम्विधान बना तो वो लोग जो आप उस जमाने में जिन लोगों को आपने अपने घर में देखा होगा चाहे वो शेख अब्दुल्ला हो उन लोगों ने पहले 370 लिया और 370 के अंदर आपने special power ली तब तो corruption का सवाल नहीं था तो सवाल यह था कि जम्मू कश्मीर भारत की धरती पर एक इस्लामिक राज क्यों बनने दिया गया एक two nation theory के तहट एक राज को क्यों इस्थापिद होने दिया क्योंकि देश तो इसी theory पर विवाजित आपने का भारत की सुप्रीम कोट की limited power होगी आपने का भारत की संसत की भी limited power होगी और फिर आपने चार साल बाद 14 मई 1914 को भारत के समविधान के खिलाफ जाकर के article 35 के भी देखिया तो इसका नतीजा यह हुआ कि जम्मू कश्मीर भारत की धरती पर एक ऐसा राजबना जो क केंदर को ट्रम डिक्टेट करता था और केंदर को यह मर्कज को ब्लैकमेल करता था नहीं वह इसलिए मैं आपको मेरा जो मेरा नजरिया है वह यह है क्योंकि मैंने अपने आँखों से बहुत कुछ देखा और मैं समयता हूं के मैं अगर इमानदारी से बोलूं तो शेख मौ मौहमद अबदल्ला कश्मीर के लीडर थे इसमें कोई शक नहीं और उन्होंने और वो नहरू जी के बंदे जोहरला नहरू के दोस्त भी थे वो अगर वो इंडिया में इसलिए भी जाना चाहते थे के नहरू तो अपने दोस्त हैं कश्मीर का मैं लीडर हूं आप पाकिस्त के साथ मिलूँगा तो मैं वहां जिन्ना के अंडर हो जाऊँगा जिन्ना क्या चाहेंगे मुझ से यह मुझे क्या पता तो मेरा ख्याली है कि शेख अबदल्ला जो इंडिया के साथ जाना चाहा उसका एक कारण यह भी था कि मैं किश्मीर का सर बड़ा बनू बड़ा अन्होंने महराजा हरी सिंग को भी वहां से चुटी कर वादी उन्होंने उनके बेटे डॉक्टर करन सिंग को वांका सद्रे रियासत बना दिया वह गोर्नर की तरह थे धीदे धेर उनका भी वह खत्म हो गया और वहां जो और चुंके भारास सरकार की गलती से मामला जो है यू एनो में चला गया तो वह एक मजबूरी उन्होंने दिखानी शुरू कर दी जो रियालिटी भी थी कि अगर हम शेख बदूला की बाते नहीं मानेंगे तो यू एनो में अपना स्टेंड कैसे खड़ा करेंगे ये कैसे बोलेंगे कि वहां के अवाम जो है वहारे साथ है तो उनको इस बात को पंदिज जवाहरलाल नहरू ने इस बात का बहाना लेकर वहां बहुत सारी बातें जैसे आप कह रहे हैं 370, 358 ये सब जबरदस्ती बिना पार्लियमेट में एपरूब किये मजबूर किया डॉक्टर अजिंदर परशाद को परिज राष्ट्रपती को उन्होंने साइन कर दिया और वो गलत बातें वहां हो गई और शेख अपनी असंबली में विधान सवा में ये लाबास कर दिया कि हमारे पास ये ताकत है कि हम किसको अपना नागरिक बनाएं या नहीं बनाएं लेकिन इसमें एक पैक्टर ये भी है कि जो कुछ कश्मीर में जन्वरी 1990 को हुआ उस से पहले भी 1947 में क्योंकि उस दोर के बारे में बहुत जादा हिस्टोरियन या राइटर इमानदार नहीं रहे हैं लोगों ने 22 तरीके से बहुत सारी बातें डिस्क्राइब की हैं जब वो बद्दों या कबालियों के शकल में हिंदुस्तान में जो ह देखा ही नहीं मैं उसका विक्टिम भी रहा है क्योंकि मैं उस वक्त मेरी उमर 12 तेरा बरस के थी और वह इतना उन्होंने जब अटैक किया जब उन्होंने देख पाकिस्ताने जब देखा के शेख अबदुला और पंड़न जोहरलाल नहरू आपस में मिलके हैं और नहरू उन्होंने शेख अबदुला की सबी बाते मान ली हैं नजायज बाते मी मान ली हैं तो अब ये कश्मीर तो पाकिस्तान के साथ आए गया नहीं तो इस पर अटैक कर दो तो उन्होंने कबाईलियों की शकल में अपना वहां फोज अपनी भी ती तो मैं उस वक्त जमू में थ वढ बाताम से की थी और मे बता मोढ जो अखबार था वो आवारा थी निकलता था तो मेरे पिता जीने वो हुझे झाला के मेरे चोटे बाहित है इंकी उमर नो साल की थी हम दोंनो को अनोने एक गारी में बिटा दिया तो तुम लोग जम्मु से भागो, हम नहीं भागेंगे, तो तुम लोग भागो और पठानकोट जाओ और तुमारे नानिहाल से जो लोग आए हुएं लाहर से अमरसर गएं तो उनके पास जाके ठार। लेकिन वहा तक पोंचना कैसे था, वहां तो जम्मु से पठानकोट का तो हम एक टूटी-फूटी पुराने किसम की बस में बैठे और धर्याब में उस बस को धक्के देते हुए और भी बहुत सारे लोग थे सब लोग दर्या में उतर जाते थे उसको थकाते थे फिर वो जंगल में चलती थी फिर हम किसी तरह से दो चार दिन में पठान कोड तक पहुंचे और वहां आप ट्रेन की चात पे बैठके हम दो भाई चोटे-चोटे वहां पहुंचे फिर आमने वहां अपने ना नहाल के लो पहुंचे थे मीरपूर, मुताफराबाद और उन इलाकों से वह हम देख रहे थे कितनी बुरे हालात में आए हुए थे उनका किसी मेरे मेरी मेरी सगी मासी मेरी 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 म वाइफ पहुँ चोके तो है, एक माने आपने बेटे से कहा, यह तल्वार लो, जल्दी से मेरा गला काड तो, अपनी वाइफ का भी आपनी बेहन का भी और भागो यहां से तो. तो उसने मां को भी मारा, कहने से वाइस को भी मारा, भागा और फिर वापस आया, उनके घले से जेवरात निकालर के पिर भागा और ऐसे बहुत सारी वाते हैं किन कित जो में खुँद आपने आंखों से राजोरी में वो कुपंध देखा है इसमें पतानी कितनी अवर्तों ने हिंदु उर्टों ने वहां चलांग लगाई है और मैंने आदा भरा हुआ वहां उड़ियों से बहरा हुआ खुआ हैं तो उस वक्त जो पाकिस्तान ने अटेक किया था तो आप उसकी तो कहानी भी बियान करनी भी मुश्किल है कि वहां क्या क्या हुआ लेकिन एक बात मैं जाना चाहता हूं कि जो घटना उननीस सो सेटालीस में हुई और आप वो गत्लों गारत देख चुके हैं लेकिन उसी समाज के साथ ना इस बार पाकिस्तान ने अटेक किया ना कोई बाहर से ताखते आई और 19 जन्वरी 1990 को जिस कश्मीर को आप लगातार पिशले 40 साल से हम ये सुन रहे हैं कश्मीरियत जमूरियत और इंसानियत ये कौन सी इंसानियत थी और कौन सी कश्मीरियत थी है रहे हैं देखिए ये पौलेसी जो है ये शरू से ही रही है किसमीर में जतनी भी सरकारें आई ए शेए उसके बाद मीर कासम की आई ऐसके बाद सादिक साब की आई वह मैंने सब देखा हैं तो मेरे ख्याल में किसी भी सरकार ने स्वाई एक सादिक साभ की सरकार थी लेकिन बाकी जतनी भी सरकार थी फारूक अबदुल्ला साभ और ये बाद में उमर अबदुल्ला साभ ये सारी जतनी भी सरकार उनका ये पालिसी रही है कि हम किश्मीर में ज्यादा से ज्यादा मुस वाहा देखता हैं किष्मीर में कितने सिख रहती थे उनका क्श्मीर में भनायगी उनको डिग्याना केम्डीम में भनाया गया गिए ताकि वूच्छ थीए नन-मसिलिम है उनको जमू में भीजा जाए। तो ये पालिसी जो उनकी थी वो शुरू से ही रही थी के ये वहां किश्मीर में मुसलिम अबादी ही ज्यादा रहे हर तरह से और फिर और जम्मू में जो लोग मुदफराबाद मीरपूर इन लोग इनकी तरफ से तो लोग आए वहां लुट लटा के बरबाद होकर आए जो हम जो लगोर और क्षियाल कोट और पंजाब से लोग जम्मू में आए जिनकी तदाद हजारों में थी जो आप लाखों में उनको वहां वो डालने का हंकी नही दिया गया जैसे आपने कहाँ थर्टीफाइव क्या है तो आज लोग अज लो लुग लाखों में उनको कश्मी किश्मीर इसम्बली में वोट डालने का भी हक नहीं था तो इसी वज़े से किश्मीर की इसम्बली में मुसल्मानों की मेंबर्स की तेदाद ज्यादा थी हिंदुों की कम थी और वो राज करते थे और अपनी मर्जी से करते थे एक तो 1947 का पूरा हास्सा और आप जो अभी वर को जिम्ला कितना इसे बारे में आपकी टिक्पड़ी इसलिए वह कि जो बार बार हमने कहा कि कश्मीरियों को कश्मीरियत जाहिए इंसानियत चाहिए जमूरियत चाहिए यह नरी टिफ मुझे जब सुनता हूं तो बज़े लगता है ब्यहार के लोगों को नहीं चाहिए सब्सक्राइब कि श्र2 में किया मार्कार्ट भी कि मजजितों का इंव कि स्लाम का स्ब्सक्रीश लेकिन बार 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 चलता रहा कश्मीरियत कश्मीरियत आखिर यह कि सलता तो कि मैं कि वहां कि जोम आटकर कि इस Vishal गारी कि बॷुआ को उह उह सुरूर ने जब जब वहां कि हकोमत बने तो उन्हो ने बड़ी वे सोच के वहां के वहां कि अवाँ daha हुअग्म को उनément कि लिड़र थे यहह ईत्राश नहीं था है कि यह हिं देड़ के भाद में जब वहां के लोगों ने हूं मुसलमानों चुरू घब फे देखना менा शुरू किए पाकिस्तान से भी पैसा Bis next year सअरे है δृली दिली से हिंग वहां के सरकारिय भीज रही है और यह पचास यह 100 यह 200 सेमिली जो है सा यह चाघर हैं तो हम इनके साथ क्यों रहें और वहां की जो पैसा खा रहे थे लोग जो वहां की हकूमत भी कर रहे थे उन्होंने सोचा अगर ये लोग जाग जाएंगे लोग जाएंगे कि ये कश्मीर तो मुसल्मानों का है यह अक्सरियत मुसल्मानों की है हम तो पाकस्तान के साथ जाएंगे पाकस्तान तो मुसलिम देश है तो धीरे धीरे जो ब्रेन वाश हुआ उनको और उन्होंने उनको पैसे भी खिलाए उनको पैसे भी दिये उनको उपर उपर से कुछ ल गोकों ने हिंदु और मसलमानों में ये डिफ्ट ये नफरत पादा होनी शुरू हो गई और अल्तीमेटली उसका नतीज ये निकला, जो कटर मॉसलमान चाहते भी थे, उसका नतीज ये निकला कि कश्मीर से हिंदु को बिलकुल निकाल दो और उनिकल गए और ट्रेजडी यह है, कि वहां से जो इतने लाखों हिंदुों को निकाल दिया गया, सारे भारत में किसी ने भी अपने घरों से बाहर निकल कर एजिटेशन नहीं किया, कुछ भी नहीं किया, कि लाखों हिंदुों को अपने ही देश में अपने घरों से निकाल दिया गया है. यह तो दुनिया का पहला ऐसा एक्सोडस था जुनोसाइड था लोग अपने ही देश में शर्णार्थी बने और और करोड़ों जो इस देश के हिंदू ही हैं या मुसलिम हैं किसी ने उस एक डोसर पर जरा भी उन्होंने उनसे हम दर्दी नहीं जिता वह समझ गया लेकिन मेरी मैं जो आपसे स्पेसिफिक टिपणी चाहता हूं यह सब हो गया हिंदू ने पुरे देश में उनको आज हो सकता है वेलकम न किया हो हो सकता कोई demonstration नहीं किया हो हो सकता ही नाराजगी रही हो लेकिन फिर भी इस देश के चाहे महराष्ट हो चाहे गुजराथ हो चाहे राजिस्तान हो वो इतनी लाखों में जो कश्मीर अपना घर छोड़के आये कश्मीरी पंडिक वो आज वहीं रह रहे के छोटी छोटी उन और उसकी देख रेख में मात्र 40 दिन में इतना बड़ा सानिया होता है इतना बड़ा कांड होता है आप कश्मीरियत की बात करते हैं आप कश्मीर में मुसल्मानों को एक खास कसिंके निसा मुसल्मानों में ऐसे लोग नहीं थे आम लोग नहीं थे ये मुमकिन है कि इतने ब आपके खून में, कश्मीरी मुसल्मान के खून में वो नफरत थी कश्मीरी पंडितों के प्रती, क्योंकि अगर वो नफरत नहीं होती तो आप इतना जगन अपरात भी करते हैं, दो कहानी में बताना चाहता हूं उसके आपकी टिप पड़ी चाहते हैं, जब आतंकवादी कश कश्मीरी हिंदू पंडितों को मार रहे थे, तो शिरी नगर की मस्जितों से अजान कौन दे रहा था, उस अजान की आवाज तेज क्यों की जाती ही, क्योंकि एक चपन की गोली की आवाज ना है, आप शरिया का इस्तमाल करके, आप जो नारे लगे हैं, वो देखे न, हम क् को मारा, और जब वो च्छत पे गए, तो एक कश्मीरी हिंदू पंडित एक चावल के ड्रम में छुप गया, पडोसी ने कहा यहां है, उसमें उसको मारा, और इतनी बुलट डाली, कि उसमें से खून बाहर बहने लगा, मैं दो बात पर सिर्ट रियक्शन इसलिए चाहता ने बात किया है, ने ने मैं पूरी बात कहलू, आप आप दीजे गरी, उसमें खून निकला, उस मुसल्मान ने उस ड्रम को खोला, और उसमें खून के सने चावलों को, उसकी नीचे जो बीवी थी, उसके मूह में ठुसा, एक, दूसरी घटना, एक महला, वहां से भाग के दिल्ली आ गई, एक बैंक की करमचारी थी, वेद रही साब यह में बात इसले नहीं कह रहा, उनमाद में, गुस्से में, ततकालिक तोर पे लोकों का गुस्सा होता है, लोग घुड़ आग लगा देते हैं, उस औरत को उसकी सोला कलीक्स में, यह कहा कि यहां कुछ बुरे लोग आ गये थे, ऐसे हो गया है, बहन तुम वापस आ जाओ, वो कश्मीरी हिंदू पंडित गिर्जा टिकू वापस गई, इस भरोसे में के इतने लंबे समय से रहें, शायद ऐसी बात सच होगी, वो गई वैली में वापस, उन कलीक्स ने कहा, तुमें हम अपने घर रखे है, उसने भरोसा कर लिया, उन सोला लोगों ने उसके साथ मास रेप किया, उसके कपड़े उतारे, फिर हाथ की आरा मशीन से काड़ दिया, आप कहते हैं, यह नफरत का इतना आनम, देखिए, यह जो बात आपने बताई, इससे भी ज्यादा ज्यादा हुए है, मैं कह रहू इससे बात क्या है, मैंने वो दौर भी देखा है, कश्मीर में ही अपने बच्पन में, आज भी मैंने वो दौर आपने आंखों से देखा है, जब हिंदूों और मुसल्मानों में बिलकुल ही नफरत नही थी, इतना जरूर था, वो जैसे होता है, तोड़ा सा रखो, अपरी का नहीं है, अच्छा थोड़ा सा सूखा मेवा खा लो, ये वो नहीं है, हिंदू मुसल्मान में, वो थोड़ा सा था, लेकिन मैंने वो दौर देखा है, जब हिंदू, हर हिंदू, हर मुसलिम फैमिली का एक फ्रेंड, एक दोस्त, एक गाइड, वो एक हिंदू और आज भी मैं आप वो परसनल बात बताता हूं, आज भी मेरा एक बहुत ही अजीज दोस्त, मुसल्मान ही है वहां का, मेरी ही उमर का है, वो भी बहुत अच्छा लेखक है, और दू का उसका नाम नूर शाह है, तो मैं ये नहीं मान सकता, वो था, लेकिन एक पचास साल की अरसे में, जब लोगों को मजहब के नाम पर गुमराह किया गया, तो ये सिच्यूएशन पैदा हो गई वहां, और हुई, डेफिनेली हुई, आप जो बात बोल रहे हैं, वो सब सच है, लेकिन हुई, और मैं आपकी फिर पहले कुश्चन पर या आता हूं, कि इतनी खराब हालात के बाद, आज भी, जब मोदी जी ने, जब अमिट शाजी ने, वहां पर, उन लोगों को जेलों में ठोंस दिया, जो करप्शन करते थे वहां, जो पैसे के जोर पर जूलम करते थे लोगों पर, हिंदूों पर भी, तो हिंदूों को तो निकाल दिया, इवल अपने बाईयों पर भी, जो जुलम करते, जिनको उनोंने मजहब के नाम पर भड़काया, जब इंडियन गवर्मेंट ने, दो हजार चौला के बाद, उन सब लोगों को मेरे ख्याल में वो पांच सो हजार के करीब लोग होंगे, टोटल, जब उनको जेलों में ठोस ठोस दिया है, तो आज वहां पर हालात आलमोस ठीक हो गए हैं किश्मीर में, और बलके ये बड़ी हैरानी की बात है, कि सारे भारत में मुसल्मान जो हैं, वो एज़ी कानून के खिलाफ काफी तराद में खड़े हो गए हैं, किश्मीर में कोई खड़ा ने हो है, इसकी क्या वज़े हैं, कि लोगों ने शायद किसी भी हालात में शुक्र मनाया हैं, कि यार, यहां से वो सतर साल हमने जो इतने देखे हैं, इतने भ्यानक वो सतर साल देखे हैं, शायद उसका इलाज अब शुरू हो जाए, ऐसा मुझलब पर दो कश्मीर में यही मैं कह सकता हूँ, ठीक है कि लोग पाकिस्तान से आई हुए मुसल्मान की चिंता कर रहे हैं, लेकिन कश्मीर में तो भारत के हिंदू और मुसल्मान कोई नहीं आपने रहने दिया था, उसी को नागरिकता आप नहीं देते थे, आप तो इतने एक्स्क्लूसिफ थे, तो आपकी मजबूरी यह है कि भारत के ल हलाद ठीक होने के चांसे भब रह ada हैं, बहुत भड़ गे Akbar नजरिया ये हैं कि जब तक कश्मीर खास्तोर से वेली में कश्मीरी पंडितों को उनके 1200 मंदर, उनके मकान, उनके घर, उनके लुटेरों को, उनके मारने वाले हत्यारों को जब तक सजा नहीं मिलती, कश्मीरी पंडित अपने सम्मान के साथ जब तक गैली में नहीं लोटते, तब तक ये तमाम बातें बहुत अच्छी हैं, कि माहौल ठीक है, माहौल ठीक एक तरफा है कि अब वहाँ कोई दूसरा है नहीं, अगर कश् कश्मीर के अंदर कश्मीरी हिंदू पंडित पूरे सम्मान के साथ, पूरे रुत्बे के साथ वहां इस्थापित हो, और वहां के वो मुसल्मान जिने आप आज भी कह रहे हैं कि कश्मीर जिन्दा है, वो गारंटी लें कि उनको मारने वालों को हम पहले पकड़ेंगे और कि उनको खात्मी लगाने के तो मैं आपकी बातों से सहामत हूं लेकन ये इतना असान नहीं है जितना यह जितना यह और भी बड़ी मुश्कला थैं किश्मीरी पंड़तों के साथ भी बड़ी मुश्कला थैं अभी क्या है अभी पिछले 30 सालों में उनके बच्चे जवान ह जितना यह शर भी है भारत में भी बहुत अच्छे धंग से वयस्का यह रहे ने गथ द्याजात की लेकिन अब और वहां जाएंगे के नहीं जाएंगे और कैसे जाएंगे यह बहुत-bड़ए सवाल है our यह अनLes अब बड़ आपता संव in लेकिन अब आभर जाय्डर्के ब मुझे बोल रही थी, कि डैटी मैं वहाँ उसने मुझे कोई दो साल पहले बोला कि मैं वहाँ जम्मू में अपना घर बनाना चाहती हूं तो मैंने उसे बेटा तुम तो ले नी सकते तुमारी शादी तो एक मराथी लड़के से हुई है तो तो तुम ले ही नी सकती हो तो आज मैं बोल रहा था उसको के तुम अब ले सकती हो अब ले सकती हो तो अब ये जो हालाद बदले हैं तो ये इतनी जो आप जिस किश्मीदियत का खाब जो मैंने अपने एक नौवल लालदत में दिखाया है के असल किश्मीदियत क्या है व मैं यह चाहरा हूँ कि अब ऐसा महाहूल बन वीया है कि अब किश्मीर, जमु किश्मीर के हाला ठीक हो सकते हैं ऐसा बन गया। वेदराही साहभ से बाचीत जारी रहेगी एक बेक काहारन ओर हूं और रेक कि साहभें फिर वेदराही साहभ ने झाल झाल एक बार फिर सावर करिस्मारक यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है हम बात कर रहे थे जाने माने फिल्मकार, निर्देशक, लेखख, पत्रकार, वेद राही साब से राही साब आपने एक नॉविल लिखा सुना है मैंने कि ये नॉविल जो है लल्दद ये दस भाशाओं में चपा है और ये इसका छटा एडिशन है इस नॉविल के माध्यम से ये जो आपने चपा है आप क्या कहना चाहते हैं इस पे थोड़ा प्रकाश टाले हैं दरसल क्या है किश्मीर में आज से साथ सो वरस पहले लल्दव किश्मीरी भाशा की पहली पोईटस थी जिसने कश्मीरी भाशा में उस से पहले साथ सो वरस से पहले कश्मीर में ज्यादा तर संस्कृत बोली जाती थी संस्कृत बोलने का रिवाज था और मैं आपको ये भी बात बता राजाता हूं कि संस्कृत का जो high class literature है वो आलमुस्त आध्या आलमुस्त आध्या कश्मीर में लिखा गया है अभी नव गुप्त क्षमेंद्र उत्पलदत भट वो बहुत सारे लेकर कश्मीर में ही पैदा हुए से संस्कृत के तो लेकिन लल देड़ पोईटर्स ने पहली बार आम लोगों की भाषा कश्मीरी में पोईटरी करना शुरू की थे और उसकी और उसने ऐसी पोईटरी की है कि आज तक कश्मीर में बड़े-बड़े पोईट्स पैदा हुए हैं आज भी बहुत अच्छे-च्छे कवी हैं कश्मीर में लेकिन उसके आगे कोई नहीं जा सका, वो जो पहली पोईटस नहीं है, और उसने जो लिखा है, वो स्पिर्चुल है ज्यादा तर, और मुझे उसकी पोईटरी इतनी प्रसंद थी, कि मैं बहुत कई सालों से वो पढ़ता चला आ रहा था, बार बार पढ़ता था उसको, तो पता नहीं क्यों मुझे लगा कि मैं उसपे एक नौवल लिख सकता हूँ, और मैंने क्या किया कि उसकी पोईटरी में से ही, कुछ ऐसे संकेत निकाले, कि उसकी लाइफ की कहानी बनारी मैंने, और ये नौवल मैंने लिख दिया, ये औरीजनली मैंने डोगरी में लिखा, फिर मैंने इसको हिंदी में लिखा, फिर मैंने इसको उर्दू में लिखा, और ये बड़ी अच्छी और ये इतनी पापुलर हुई किताब कि इसको किश यम्मु किश्मीर की एक language है पहाड़ी उसमें यह कोई दस language है अभी भारती है विद्या भवन ने इसको English में चापा तो मैंने कोशिश की है कि किश्मीर की वो पहली कवीत्री उसकी पूरी बच्पन से लेकर last में जब वो शुन्य में विलीन हो जाती है जैसे तो उसकी यह कहानी है और मुझे नहीं पता था कि यह इतनी popular हो जाएगी शायद इसमें कुछ लोग बोलते हैं असल किश्मीरियत जो है वो तो इसी में है तो मुझे बड़ी खुशी होती है यह सुनकर कि मैं किश्मीरियत को जानता हूँ और मैं जमूगर रहने वाला हूँ और हमारी आदी लाइफ तो किश्मीर में गुदरती है क्यूंकि हम गर्मियों में किश्मीर में रहते थे सरडियों में सिरी नगर जमू में चले आते थे में रेडियो स्टेशन में था इसी में आप ने शायद वो छैसो साल पहले जो आकरमन हुआ या मुसल्मानों की इस इस में शायद वो भी वोल्स कटना का भी जिकर किया ना आपने यह वो जमाना था उसका, जब किश्मीर में मुस्लिम, इसलाम का इंफुलेंस जो था, वो धीरे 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 बढ़ता चला गया था। इसी इसी पोईटस लाल देद के वक्त में ही किश्मीर का पहला जो मुस्लिम शासक बना, वो इसके ही वक्त में बना। वहां के जो हिंदू लास्ट हिंदू राजा था वो कैसे किसी आकरमनकारी की कारण वहां से भाग गया और उसकी रानी थी कुटा रानी जिसने मकाबला किया लेकिन उसने मकाबला जिन लोगों के साथ मिलकर गिया उनमें एक मुस्लिम भी थे और उस मुस्लिम ने कैसे धीरे धीरे किश्मीर में वहां शासक बना वो बना कूटा राने को उसने जिल में डाल दिया मर्डर किया धीरे धीरे यह के इस किताब की में कामी नहीं है लिकन बेक ग्रांड में सारा कुछ है तो इसकी पोईटरी में कुछ ऐसे संकेत भी आये हैं कि हमारा जो कल्चर है ये बदलता चला जा रहा है और एक निया कल्चर जो है उसमें आता चला जा रहा है कुछ इसकी पोईटरी में वैसे संकेत भी है और मैंने वो दिया है उसके बारे में भी लिखा है इस किताब में एक घटना है पता नहीं मुझे उसका जो है रिफरेंस नहीं पता कि वहां के जो राजा थे गुलाब सिंग उनके दोर में उन्होंने जिस किसम का काम किया एक राजा की हैसियत में कि परजा में जब ये तमाम बदला हो रहा था इंफलूंस बढ़ रहा था इसलाम की सोच जादा बढ़ रही थी उस वक्त उस राजा के काम से लोग इतने खुश थे या इतना जादा उनका जो पूरा गवर्नेस का स्टाइल था उसने मुसल्मानों को भी हिंदू बनने के लिए उक्साया और उस तरफ प्रिरित किया लेकिन शायद उसके बारे में कुछ ऐसा है अगर आप रोशनी डालेंगे तो जादा बहतर होगा कि जब लोग हिंदू बनना चाते थे तो वो क्यों नहीं हिंदू बने वो क्या कहानी है वो उस पे अगर आप रोशनी डालेंगे तो आज की जनरेशन को पता चलेगा कि आज सिर्फ कंवर्ट होकर के जबरदस्ती हिंदू को मुसल्मान बनाया जा रहा है लेकिन एक ऐसा भी राजा था कि उसने अपनी गवर्नेंस से मुसल्मानों को हिंदू बनने की तरफ प्रेदित करना था मैं नहीं समझता कि महाराजा गुलाब सिंगर ऐसा चाहते थे नहीं उन्होंने अपने काम से ऐसा कर दिया मैंने एक किताब पढ़ी है जो किश्मीर के ही एक मुस्लिम राइटर ने लिखिया इंग्लिश में किताब मुझे नाम आप उसका भूल रहा है उन्होंने उसमें एक जिकर किया है कि चुंके महाराजा गुलाब सिंग पहले जमू के राया थे फिर उन्होंने अंग्रेजों के साथ कुछ समझोता किया और किश्मीर को आलमोस फता किया क्शमीर में उसको हरा कर उन्होंने वहां अपनी खब तो बहुत सालों के बाद महाराजा गुलाब सिंग के आने से कशमीर में थोड़ा अमन अमान काइम होने लगा क्योंकि महराय गुलाद सिंग ने ही जमू और किश्मीर को एक किया था बलके उन्होंने लदाख को भी इसमें मिला दिया तो जमू किश्मीर और लदाख को मिला कर उन्होंने जमू किश्मीर रियास्त की बुनियाद रखी थी तो उन्होंने पहली बार वहां कानून की हकूमत काइम करने की कोशिश की तो उस किताब में मैं अब नाम भूल गया हूँ उस लेखर का नाम भी भूल गया हूँ उन्होंने अपने उसमें लिखा है मेरे नेवियों है पुस्ट सराफ पुस्ट सराफ सब जो दिली में है शायद उनको उस किताब का पता हो तो और क्युंकि उनके जो वाले थे मेरे बड़े भाई उनके बाद वो किताब थी तो उसमें उन किश्मीरी मुस्लिम राइटर ने बात लिखिया है कि महाराजाब गुलाब सिंग का कानूनी राज बनने के बाद कुछ लोगों ने मुस्लिम लोगों ने उनके पास आकर कहा कि आप हमें हम हिंदू बनना चाहते हैं तो महाराजा गुलाब सिंग ने का अच्छी बात है अगर तुम बनना चाहते हो तो मैं तो नहीं बना सकता हूं मैं बनारस के कुछ पंडितों को बिलाता हूं तो उन्होंने बनारस के कुछ पंडितों को बिलाया कि ये लोग हिंदू बना जाते हैं तो उन्होंने पंडितों ने का नहीं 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 हिंदू मजभ में कोई गैर हिंदू का आना बड़ा मुश्किल है ये हो नहीं सकता तो महरा राजय ने का ठीक है नहीं हो सकता तुम्ह गर में उस वक्त के बड़े लीडरान आते थे आपके घर में वो पॉलिटिस डिसकस होती थी वो दौर क्या था ये मेरा आप से आखरी सवाल है देखे मैं मैं तो 1924 के दस साल के बाद प्यादा हुआ हूँ तो लेगन मेरे पिताजी ने एक आटोबरी गिराफी लिखी है उसमें ये लिखा है कि वो लाहूर में थे वकालत की पढ़ाई कर रहे थे तो महात्मा गांदी ने नारा दिया था कि नान को आपरेशन का नारा दिया था कुछ तो उन्होंने भी वकालत की पढ़ाई छोड़ दी और लाला लाजपत्राए लाहूर से एक अख़वार निकालते थे बंदे बातरम तो मेरे पिता जी उनके बास चले गए क्योंकि वो बीए पास कर चुके थे और लाग की पढ़ाई छोड़ी थी तो लाला लाजपत्राए से बोले के मैं जरनलिस्ट बनना चाहता हूं तो आप मुझे अपने अख़वार में रख लीजे तो उन्होंने कहां के ठीक है उनके पास वो लैटर भी था लाला लाजपत जलियां वाला बाग के का जो मकदमा चल रहा था उन देनो वो रिपोर्ट किया था शायर ऐसा कुछ था उनका तो फिर उनको ख्याल आया कि जमू किश्मीर से कोई पेपर नहीं निकलता है तो मैं यहां मैंने लेली है ट्रेनिंग लाला लाजपत राए से तो जमू से क्यों पेपर निकालों तो वो जमू में आगे और लेकन उन्होंने एक एप्लिकेशन दी महराया परताव सिंग को जो महराया हरी सिंग के फार थे तो उन्होंने उसका जवाब ही नहीं दिया तो एक साल के बाद उन्होंने फिर एप्लिकेशन दी के भही मैंने आपको का, दीजे मुझे, तो उनोंने कहा कि नहीं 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 जवाब दिया कि हम इस पे गौर भी नहीं कर सकते, तो उनोंने फिर तीसरी दर्ख्वास दी, कि नहीं आप मैंने आपको पहले भी बोला आपने कर मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये क्यों निकालना चाहता हूं? मैं आप महराजा साभ का और अवामका लोगों का रिष्टा मस्भूथ करना चाहता हूं इस अख़ार के दिरी और आप सब आपके पास लोगों की खबर पुझाना चाहता हूं और आपकी खबर लोगों तक पुझाना का कुछ यजी बाते उन्होंने लिक nationale जो जर्नलिजम के सुबल होते हैं तो उन्होंने कहा कि हमने गौर किया हैं लेकिन नहीं हमने भिले अच्छा मैं मेरा सवाल तो यह आप से आखरी था लेकिन एक आखरी सवाल रहे गया है वेद राही साथ आप जम्मू में पैदा हुए आपने जम्मू को बंते बेगड़ते देखा आपने कम्मूनलिजम को अपने चरम पे देखा इस्लामिक ताखतों को अपने चरम पे देखा मैं दूसरी बात पर आना चाहता हूँ आप तमाम सारा इतना सफरिंग कोंके बाद आप भारत की जो कॉमर्शल कैपिटल जिसे कहते हैं आप यहां बसे हैं मुझे जहां तक याद पड़ता है कि आपने एक स्वतंत्र वीर सावर करकर के उपर तीन गंटे की फिल्म भी बनाई बहुत पॉपुलर हुई वो फिल्म और आजकल आप उस फिल्म बनाने के बाद तीन गंटे में आपने बहुत कुछ दिखाया है उसकी तारीफ हुई और वो फिल्म भी बहुत दूर दूर तक देखी गई लेकिन उसके बावजूद भी आप अभी हाल में सावर कर के उपर कनाटक लिख रहे हैं ये अच्छी बात है लेकिन क्या कभी आपने जो आपने खुद जिया जो सफरिंग आपने बरदाश की अपनी जमीन से इतनी दूर आ गए कभी आपने कश्मीरियों के उस सफरिंग के बारे में फिल्म बनाने की क्यों नहीं सोची और क्यों आपको लगता है कि आज सावर कर जादा रिलिवेंस है जादा उनकी रिलिवेंसी है इसलिए आप सावर कर पे काम कर रहें मेरा आखरी सवार पहली बात तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैंने एक टीवी पर बहुत भी पॉपॉलर सीडिल बनाया था गुलगुलशन गुलफाम जो दूरदर्शन पर आता था दूरदर्शन पर आता था और उसमें मैंने ये बताया था कि कश्मीर के कश्मीर में हिंडू और मुसल्मान कैसे आपस में मिलजुल कर रहते थे और उनकी आपनी सामाजिक प्राबलम्स क्या हैं ये मैंने उसमें बताया था और वो इतना पापुलर हुआ था कि मैंने और वो यहां आकर ही बनाया था क्यूंकि उसे बनाने के लिए मैं यहां से आपना यूनिल लेके तो वहां गया था कश्मीर में गया था और वहां शूटिंग की थी लेकिन आप हैरान होंगे यह सुनकर एक दिन मैं हाउस बोट में शूटिंग कर रहा था और जैसे ही मैंने कहा कैमरा स्टार्ट तो पीछे एक बंब फटा तो मैं मैंने कहा यह मैंने तो कोई बंब पीछे लगाया नहीं था यह क्या हुआ तो पता चला के वहां उन्हीं दिनों वो यह जो टेरिरिज्म था उसका अगाद गवा था यह बात मैं कर रहा हूँ नाइंटिन एटीनाइन के यह उन्ही दिनों शुरू हुआ था नाइंटिन एटीनाइन का मतलब करीब करीब उस वक्त की बात कर रहे हैं जब दिल्ली के अंदर वीपी सिंग की सरकार थी और मुफ्ती मुम्मद सईध हूम इनिस चलते यह उसी वक्त की बात है तो यह मैं आप से यह कह रहा हूँ कि कि आपने किश्मीर को भूला नहीं हूँ बलके मैंने कोशिश की है लोग यह कहते हैं कि आप मुमदै आकर के सावरकर को ज्यादा याद रखते हैं और कश्मीर को कम रखते हैं तो आपका वर्तबान जो नाटक आप लिक रहे हैं तो यह हम वीज सावरकर की पॉलिसी की होजे से ही ठीक हो रहे हैं, जिसे नारेंदर मोधी जी या अमिद्शाजी को कर रहे हैं, तो मैं आप से यह कहना चाहता हूँ, यह किश्मीर, यह हम अगर हम इसको एक ही राष्टर मानते हैं, तो किश्मीर बंबे से दूर नहीं है, मैं और यह दूसरी किताब जो आपके हाद में है, अनन्त जो है, यह उस मूवमेंट की कहानी है, जो जमो में श्राइन बोर्ड की वज़े से जो हुआ था, टीन महीने सारा जमो बंद रहा था, और वहां कितने योकों ने अपना आत्म बलिदान किया था, इसमें मैंने यह बता है, कि जमो के लोग तो आत्म बलिदान देते हैं अपने, लेकिन टेरिडिस्ट लोग जो है, वो दूसरों की जान लेके, वो अपना काम, अपना मकसद पूरा करना है, वेद रही साब, आप कश्मीरी होने के बावजूद भी यहां रहे, कश्मीर आप से दूर नहीं है, अगर जितना काम आपने वीर सावर करकर के उपर किया है, अगर मैं आप से सिर्फ दो लाइन में यह पूछना चाहता हूँ, कि अगर यह देश सत्तर सालों के बाद जिस मुकाम पे पहुंचा है, कि आप मानते हैं कि वीर सावर करकर की फिलोसफी को अगर यह फॉलो करता, तो आज यह देश जिस मुकाम पे खड़ा है वहां नहीं होता, क्योंकि वीर सावर करकर के उपर आपने बहुत अध्यन किया है, बहुत रिसर्च किये, दो लाइनों में मुझे बताईए, कि सावर कर का जो हिंदुत था, या सावर कर का जो हिंदुस्तान था, वो अगर ऐस नहीं होता अगर आज उनकी पॉलिसी पे चला जाता, नहीं मैं यह समझता हूँ कि पिछले 6-7 बरस में जो भारत में हो रहा है, उसमें बहुत कुछ सावर कर की विचार धारा है, तो यह सब कुछ हो रहा है, हमें यह मानने में बिलकुल ही संकोच नहीं होना चाहिए, और म मैं समझता हूँ कि सावर, वीर सावर कर को गलत ढंग से प्रोजेक्ट करके कुछ खास टाकतों ने उनको इतना कंट्रोवर्शल बना दिया है, और इतना कंट्रोवर्शल बनाया है तो इसमें कोई गलती भी नहीं है, क्यूंकि कंट्रोवर्शी में भी जो इनसान के मैं समझता हूँ कि मैंने जो पिक्चर बनाई थी वीर सावर कर पर, वो इतनी पॉपुलर हुई कि मैं समझता हूँ लोगों ने उससे बहुत कुछ सीखा होगा, और इस वक्त मैं दरसल चूंकि फिल्म वगारा नहीं बना सकता हूँ, तो मैंने सोचा कि मैं एक नाटक रह गया है क्योंकि तीन घंटे में वीर सावर कर का जो व्यक्तित्व है, वो इतना वीराठ है कि उससे तीन घंटे में समया नहीं जा सकता है, तो जो कुछ रह गया था, और जो आज का संधर्भ है, जबके हमारा भारत बदल रहा है, मेरे ख्याल में वीर सावर कर जी की जो का जो दर्शन है वो ही इस कंट्री को और भी आगे लेके जाएगा जैसे आज लेके जा रहा है हमें ज्यादा से ज्यादा उनको समझने की जरूरत है क्योंकि अगर हम फिल्म, नाटक, टीवी, अपनी डेली लाइफ में अगर हम उन चीजों को नहीं अपनाएंगे तो हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे मेरे ख्याल में जैसे जैसे वक्त गुजरता जाएगा वीर सावरकरजी की एहमियत बढ़ती जाएगा आप ये कहना चाहते हैं कि वर्तमान प्रदिश में गांधी इर्रेलेवेंट हो चुके हैं ये इतना असानी से तो नहीं कहा जा सकता इर्रेलेवेंट हो चुके हैं लेकिन मैं ये कह रहा हूँ के जैसे वक्त गुझरता जाएगा हम वीर सावरकरजी को अपने देश के लिये जो किया उसमें कहां कहां कुछ रह गया है आप ये कहना चाहते हैं कि गांधी रेलेवेंट है लेकिन आज वीर सावरकर रेलेवेंट जादा है ये जयादा अच्छी बात है वेद भाई ये जयादा अच्छा आपने कहा है कि सायद। आप सुटन्त नहीं पहले पर से यूटूब चैनल को आपने पहला इंट्रव्यू दिया आपका बहुत बहुत शुकृएद धन्यवाद। कर दो दो कि अजय को अजय को जो दो आज़ है झाल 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 झाल